तो भाई बोर्ड एक्जाम 2025 को लेकर के बहुत बुरी खबर सामने निकल कर क्या रही है CBC के ओफिशिल ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट सामने निकल कर क्या आया है जिसको मैं लेट नाइटी बनाना चाहता था वीडियो लेकिन काफी देर हो चुका था मैं भी काफी बिजी था तो मैंने कल वो नहीं बनाया लेकिन अभी इस वक्त बहुत बड़ा हंगामा चल रहा है CBC और डिफरेंट जो न्यूज अजनसीज है ना जिसमें कि हिंदुस्तान टाइम्स के न्यूज आर्टिकल जो की पब्लिश हुआ था 30 जून 2024 को और जिसे मैंने बताय भी था तुम लगों को कि भाई CBC के तरफ से एक स्टेटमेंट आ रहा है जिस जनलिस्ट ने इस आर्टिकल को लिखा उसने ये कहा कि भाई CBC के तरफ से एक ओफिशल स्टेटमेंट है कि CBC कैनाट कंड़क्ट, CBC कंड़क्ट नहीं कर सकती बोर्ड एक्जाम्स twice a year under current schedule कि current schedule के अंदर में CBC जो है वो अपना twice बोर्ड एक्जाम वाला concept को लागू नहीं कर सकती अब CBC के उपर में ऐसा कहना CBC के उपर मानो आगात हो गया चोट लग गई CBC के दिल पर और भाई चोट लगती है तो क्या होता है अगला आदमी जो है वो respond करता है और ये देखो response जो है वो सामने निकल करके आ गया है ये CBC का official Twitter handle है जिससे मैं थोड़ा सा जूम कर रहा हूँ और इन्होंने तगड़ी खरी खोटी सुनाई है कि भाई different news portals including Hindustan Times अभी मैं तुमको दिखाऊंगा ये सब जो कह रहे हैं कि हम दो board exam को नहीं लागो कर सकते ये गलत है CBC कर सकती है इसलिए मैंने शुरु में कहा मैं भी confused हूँ ये good news है कि bad news है अभी हम इस पर discuss करेंगे लेकिन पहले उस tweet को देखते हैं जो सामने निकल कर क्या रहा है बहुत important है तुम लोगों के लिए यहां पर क्या कह रहा है CBC का official Twitter handle कि this is in reference to the news article ये देखो news article के संबद में हम कहना चाहा रहे है covered in Hindustan Times सीदा सीदा हिदुस्तान टाइम्स का नाम भी ले लिया गया डली एडिशन डेटेट 30 जून ठीक है और जिसका टाइटल था केनाट कंडर्ट वोड एक्जाम ट्वाइस ऐस सीवेसी ठीक है आफ फ्यू अदर निव्ज मेडिया है आफ और सो सिमिलर न्यूज स्टोरी यहां पर सीवेसी के ऑफिशल ट्रेटर हैंडल से कहा गया कि भाई पहले तो हिंदुस्तान यहां पर साफसाफ कहा है कि भाई हमने तो ऐसा कहा ही नहीं आपने हमारा नाम डाल दिया हां सीवेसी न ऐसा कुछ कहा ही नहीं है कि हम दो नहीं कर सकते हैं इस टोटली इंकर्रेक्ट यह रेखो इस टोटली इंकर्रेक्ट एंड और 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 अज ड़स नाट हैव एनी बेसे in communication made between the ministry and cbc बतलब यहां पर कहा गया कि भाई cbc और सिक्षा मंत्राले के बीच में ऐसी कोई बात ही नहीं हुई है ठीक है तो सच्चाई क्या है उस पर हम जाएंगे लेकिन यहां देख सकते हो कि cbc के head office से इस article को और अपने जवाब को tag कर दिया गया है धर्मेंद्र पधान भारत के सिक्षा मंत्री उनको tag किया गया है education minister of India और भी काफी P.I.B. India, P.I.B. HRD, P.T.I. News, D.D. News Live, आकाशवानी, All India Radio, AIR News Alert सब में कर दिया गया है और सकती के साथ में भाई जवाब दिया गया है अब सवाल उठता है कि मामला क्या होने वाला है दो वोड एक्जाम होंगे या नहीं होंगे सच कौन बोल रहा है यह article बोल रहा है यह cbc वले बोल रहा है देखो भाईया मैंने तुम लोगों को सबसे पहले बताया था कि भाई 10,000 से जादा 10,000 से जादा जो प्रिंसिपल्स है मैं लगा था तुम लोगों को अपडेट दे रहा हूं अब तुम लोग यह चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके नहीं रखते हो तो मैं क्या करो पहले तो सब्सक्राइब कर लो चीक है और यहां प पर हम स्टूडेंट्स के मन को उनके दर्द को पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं उनके बातों को उठाने की कोशिश कर रहे हैं गार्जन से पहुंचाने की और स्टूडेंट्स को मोटिवेट करने की कोशिश कर रहे हैं तो यह देखो मैंने दो एपिसोड्स डाल दिया है बह दस हजार से भी ज्यादा सीवेसी अफिलेटेट स्कूल प्रिंसिपल्स के मीटिंग हुई यह मैं तुम को बहुत पहले बता चुका हूं तुम में से जो हमारे चनल को रेगुलर फॉलो करता है पता होगा पूरी यूट्व पे सबसे पहले हमने बताया ठीक है जिसमें की प्र होना चाहिए दो बार या नहीं तो यहां पर यह फैसला लिया गया इस मीटिंग वर्चुल मीटिंग के अंदर में यह फैसला लिया गया जिसमें सिक्षा मंतरी श्री धरमेंदर प्रदान भी उपस्तित थे फैसला लिया गया सब ने कहा कि भाया बिलकुल होना चाहिए बि कब होना चाहिए तो देखो यार जब कोई चीज नई चीज लाँच की जाती है ना कोई नया चीज शुरू किया जाता है तो उसके लिए बहुत तयारियों की ज़र्वत पड़ती है बहुत सारे चीज़ों की, एक नॉर्मल सीवेसी बोर्ड एक्जाम जो अभी कंड़क्ट होता है, उसमें तुमको पता है, तुम्हारे हिसाब से 15 फ़रजिश से बोर्ड एक्जाम शुरू हो रहा होगा, ठीक है? 2025 में होगा तुम लोगों की बोर्ड एक्जाम की बात कर रहा हूँ लेकिन क्या तुम को पता है कि यार 55-60 दिनों से भी उपर से इसकी तैयारिया शुरू हो जाती है मतलब अक्टूबर से ही आसपास से तुम्हारी बोर्ड एक्जाम की तैयारिया खुद कॉपी चेक करता हूँ तुम्हारे बोर्ड एक्जाम की तो भाईया मैं बता सकता हूँ कि क्या होता है और इसलिए जब बहुत सारे लोग ज्यान बाढ़ते हैं तो मुझे हसी भी आता है कि क्या क्या स्टूड़ेंट्स को है वो दिख रहा है ये वाला दो हजार पच्चिस चबश पोर्ड वाले स्टूड़ेंट्स को इसका फाइदा होगा अभी वाले का नहीं होगा तो बुरी खबर किसके लिए है जो अभी जो है या 12 में है उनके लिए ये फाइदा नहीं होगा दो बढ़र एक्जाम का कॉंसेप्ट लेकिन जो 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 बच्चे अभी 9 में है या 11 में है उनको जब वो अगले साल बोर्ड एक्जाम करेंगे 9 वाले बच्चे 10 में चले जाएंगे 11 वाले बच्चे 12 में चले जाएंगे तो उनके लिए बहुत ज़्यादा फाइन होगा तो बाई के लिए दिख रहा है कि 2025 में यह दो बोर्ड एक्जाम का कॉंसेप्ट आएगा लेकिन चेक है यार हम लोग करेंगे और इस बीच में हम क्या करेंगे तुमको क्या करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है और यार यह इतना इंपॉर्टन चीज दो मेरे वीडियो जारा 703 को तुम जब देखोगे यार तुमको स्याकड़ क्लों बोलते होंगे तुमसे नहीं पाएगा कि हो घख फिंगोने